तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी business opportunity के बारे में जिसको सुन करके आपको तो बहुत अच्छा लगेगा ही लगेगा अगर आप इसमें invest करते हैं तो आपकी खुद की एक पहचान बनेगी आपकी खुद की एक identity बनेगी और इसमें earning potential बहुत जादा है हो सकता है आपने से बहुत सारे लोग already pancard बनाते होंगे क्या कभी आपने सोचा है कि pancard बनाते बनाते आपकी खुद की एक website होगी आप अपने नीचे distributor, super distributor या फिर retailer या फिर white label create कर पाऊगे और फिर उनको किस price पे coupon देना है ये भी आप decide कर पाऊगे ये सब कुछ possible हो पाएग इस वक्त आपके screen पे तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि website बहुत ही beautifully design किया गया है इसमें जो features दिये गया है वो काफी अच्छे हैं जैसे कि अगर हमको coupon लेना है यहाँ पे pancard बनाने के लिए तो coupon हमको instantly मिल जाता है ठीक है हमको कोई भी पैसा इसमें फसाने की ज़रत नहीं है coupon में क्योंकि ऐसा होता है कि हमने कुछ invest कर दिया और पैसे फ़र्द गया तो ऐसा कुछ होगा नहीं in fact हम coupon जो है वो आराम से उसकी status भी check कर सकते हैं हमने जो coupon खरीदा है वो coupon अभी उसका क्या status है यहाँ पर आप देख सकते होंगे आपके screen पे कि अगर payment fail भी हो गई तो हमको दिख जाता है और यह payment refund हो जाता है उसके बाद या फिर payment तो गई ही नहीं होगी ऐसा हो जाता है तो और payment अगर successful हो गई है तो coupon हमको मिल जाएगा तो यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि coupon का हमको status immediately दिख जाता है अगर हम PSA ID लेते हैं यहाँ पे तो हमक 51 रुपीज में आप पांकाट बनाने का business भी शुरू कर सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे आप यह भी देख सकते हैं कि cropping tool भी दिया गया है website पर ही तो हमको अलग से कोई घंजट नहीं होगा कि हमको किस तरह से crop करना है क्योंकि cropping को लेकर के भी पांकाट बनाने वक्त काफी स चारे issue आते हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि खुद का mobile app भी आ रहा है इनका तो क्या होगा कि आप पूरा काम mobile app के जरीए ही कर पाएंगे जैसे आप retailer ID बनाना चाहते हैं या फिर कोई bank card बनाना चाहते हैं जो भी काम है वो सब कुछ आप कर पाएंगे mobile app के जरीए mobile app इ चाहते हैं कि इसमें जो है आप white label ID भी बना सकते हैं और साथे साथ super admin ID भी बना सकते हैं कैसे क्या होता है यह सब मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूं पहले जब हम bank card बनाते हैं तो सबसे basic जो होता है उसमें होता है retailer और सबसे जो upper level पे होता है वो होता है super admin जैसा कि मैं यहाँ पे आपको दिखाया है तो retailer जब हम बनते हैं तो हम सिर्फ pancard बना सकते हैं unlimited pancard बना सकते हैं इसका coupon वेगर का rate क्या है या फिर आप किस तरह से e-pancard या फिर pancard बनाएंगे मैं उसकी जानकारी यहाँ पे नहीं दूंगी मैं आपको business opportunity के बारे मैं बताऊंगी क्योंकि बहुत ही अच्छी opportunity है यह तो हम जब distributor बनते हैं तो हम अपने अंडर बहुत सारे retailer बना सकते हैं और retailer हमाले काम करते हैं उसी तरह master distributorship अगर हम लेते हैं तो master distributorship लेने के बाद हम unlimited distributor बना सकते हैं अब इसमें जो है white label और super admin यह दोनों सबसे अच्छा होता है business करने के लिए क्योंकि white label में जो है unlimited pan card तो बनी सकता है साथ ही साथ जो है master distributor भी आप बना सकते हैं distributor भी बना सकते हैं और आप retailer भी बना सकते हैं और इसका cost mark triple 9 rupees है तो आप सोचिए कि आप price set कर सकते हैं कि आपके जो retailer होंगे यह distributor master distributor होंगे वो किस price पे pan card बनाएंगे उसके हिसाब से आपक ID का जो charge होगा वो भी आप decide कर सकते हैं आपकी खुद की एक website होगी उस website पे लोग visit करेंगे आपको call करेंगे जैसे कि website मैंने अभी आपको दिखाई थी तो इससे आपकी जो पहचान है वो तो बनेगी ही साथी साथ income आप खुद decide कर सकते हैं कि आप कितना कमाना चाहते हैं और super admin तो मैं क्या बताऊं इसके बारे में आपको super admin में क्या होता है कि आपके पास एक website भी होगी आप जितना चाहें उतना white label बना सकते हैं master distributor distributor retailer बना सकते हैं और investment भी बहुत ही कम है इसमें मैं आपको coupon दिखा देती हूँ कि coupon का price क्या है तो आपको पता होगा कि normally जो pancard बन है पर यहां पर हमको अगर physical pancard बनाना है तो सिर्फ 98 रुपीज में ही coupon मिल जाता है अगर हम retailer ID लेते हैं और retailer ID की charge जैसे कि मैंने बताई है मादर 51 रुपीज है और immediately भी मिल जाता है हमको अगर हमको e-pancard चाहिए सिर्फ तो मादर 68 रुपीज में ही हो जाता है वही distributor ID हमको 21 रुपीज में मिल जा रही है और physical pancard के लिए coupon का charge हो जाता है यहां पर 97 रुपीज और e-pancard का हो जाता है 66 रुपीज master distributor ID लेना चाहते हैं अगर हम तो 399 रुपीज है ID का charge और pancard physical हम बनाना चाहते हैं तो उसका लगेगा 96 रुपीज और e-pancard मातर 94 रुपीज वही white label की बात करें तो 999 है ID का charge और इसके साथ ही साथ हमको physical pancard 95.5 रुपीज को और e-pancard 62.5 रुपीज का है अब हम sub admin की बात करें तो 1999 है ID का charge और physical pancard मातर 95 रुपीज में बनेगा और e-pancard 62. तो अगर हम sub admin बन जाते हैं तो हम चाहेंगे तो retailer का जो pancard का e coupon का charge है वो भी हम change कर सकते हैं तो यहाँ पे हमारा commission बढ़ जाता है e-pancard का coupon का charge भी हम change कर सकते हैं और यहाँ पे भी हमारा commission बढ़ जाता है तो इसकी सबसे अच्छी बात यही है कि हम हमारी earning खुद ही decide कर सकते हैं और यहाँ पे जो नीचे हमारे लोग काम करेंगे उनकी earning किस तरह से हमको effect करेगी मुझे लगता है वो भी आपको समझ में आ आपको दिखाती हूं कि कैसा दिखेगा आपको interface तो जैसी आप login करेंगे आपको कुछ इस तरह का interface मिलेगा और update कि इन्होंने भी हमारे से ही बनवाया था यह और आप देखिए कि यहाँ पे 2289 rupees का इनको total payment मिला है यहाँ पे क्या check कर रहे हैं आप वो भी exactly मिल जाता है तो यह जो user है उन्होंने हमारे से यह super admin ID ली थी और उसके बाद मैं उनका ही detail आपको दिखा रहे हूं ताकि आपको भरोसा तो होई जाए साथ में यह भी समझ में आ जाए कि income कैसे इसमें होती है तो यहाँ आप देखिए क्या लिखा गया है कि अभी तक आपने 2290 rupees के करीब user registration charge से कमाए है जो कि wallet balance में add हुआ है अधित जानकारी के लिए view button पे click करें तो यहाँ पे इतना कमाया गया है लिखता है और यहाँ पे यह भी बताया जाता है कि wallet balance कितना है अगर आप चाहें तो आप easily जो balance है उसको आप transfer कर सकते हैं अपने bank account में 2-3 रुपे का settlement charges लगता है that's आप कभी भी इसको अपने bank account में ही मंगा सकते हैं और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि आपको जो tracking मिलते इसमें वो अच्छी है और आपको technical support बहुत ही अच्छा मिलता है मैं PSA ID पे जो login करते हैं वो भी आपको एक बार login करके दिखा देती हूं कि किस तरह से login होता है औ तो इस तरह का एक website पतलब पेज आएगा आपके सामने और यहां पर आपको login करना होता है तो मैं आपको login करके दिखाती हूं कि इस तरह का आपको दिखेगा तो यहां पर मैंने login कर लिया और आप देखे इस तरह से आपको एक pop-up message दिखेगा और pop-up message आने के बार आपको इस तरह से जो है यहां पर interface मिलेगा और यहीं पर हमको pancard का जो भी काम करना होता है वो हम करते हैं तो यहां पर मैंने आपको बता दिया है कि किस तरह से आप खुद का brand बना सकते हैं खुद की पहचान बना सकते हैं आप खुद लोगों को काम भी दे सकते हैं क्योंकि अगर आप super admin की ID लेते हैं तो लोग आपके लिए काम करेंगे और उससे earning आपकी होगी साथी साथ आप तो retailer ID भी दे सकते हैं जो कि again एक आपके लिए बहुत benefit होगा और साथी साथ ये भी फायदा है इसमें कि उनका coupon का जो price है वो भी आप ही decide करते हैं तो ये सारी जो इसमें benefits हैं उसके साथ साथ एक time को ले करके सब लोग बहुत सोचते हैं कि कितने दिन में आपका pancard आता है त customer से कि उतने जल्दी ही आ जाएगा क्योंकि हम लोगोंने अभी तक जितना भी देखा है cases उसमें तीन से चार दिन के अंदर ही वे e-bank card आ जाता है तो मुझे मीन है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई है तो वीडियो को एक like कर दिजिए चांद को subscribe कर करें और अपना मैं तो आपको suggest करूंगी कि आप अपना खुद का brand बनाएं आप super admin बनें ताकि आपकी earning opportunity बढ़ती ही चली जाए thank you